राहुल और प्रियंका के इतने करीबी कैसे हो गए?
पता नहीं।
आपको क्या लगता है कि राहुल और प्रियंका ने आप में क्या देखा ऐसा?
सच्चे लोग हैं,
और ईमानदार नेता पसंद है ना?
सच्चे लोग हैं। देखिए, बहुत एक बार बताऊं, बहुत सच्चे लोग हैं, बहुत सच्चे लोग हैं और सज्जनता की जो प्रकाष्ठा होती है वो वहाँ तक के हैं, जो राजनीति के अंदर शायद नहीं चलती।
हाँ, पहली मुलाकात याद है आपको अपनी rahul gandhi से, प्रियंका गांधी से?
किनसे? हाँ, अरे कैसी आप बात करें, सब याद है।
क्या हुआ था बताएंगे जरा पुरानी पहली मुलाकात के बारे में?
किनसे?
कांग्रेस में जब एंट्री हुई होगी।
राहुल जी से हमारी मुलाकात हुई।
हाँ।
राहुल जी से तो बहुत एकदम एक्चुअल क्या हुआ कि उनके साथ उनके सिक्योरिटी में एक हमारे यहाँ का ही आदमी था, तो मुझसे बोला, कहने लगे भैया ये बड़े सीधे आदमी हैं, ये बहुत वो नहीं पसंद करते हैं जो और नेताओं के यहाँ बन संवर के लोग जाते हैं, ये करते हैं।
हाँ। हाँ।
मैंने कहा यार मैं तो वैसे ही नहीं रहता।
हाँ।
कहने नहीं ये बहुत साद, साद, सादगी पसंद आदमी है। तो फिर जब मैं राहुल जी से मिला, घर पर आकर के मिले थे सबसे पहले हम राहुल जी से, तो घर पर मिला तो राहुल जी से मिलने के बाद एहसास हुआ यार वाकई है दम।
हाँ। हाँ।
लेकिन एक्चुअल जो मेरा ताल्लुक बना राहुल जी से वो बना 2014 में, चूँकि जब मैं आ, मिला था चाचा के साथ, फिर जो मैं जी फिर मैं चाचा के साथ मिला था।
ओके, रशीद मसूद, हाँ,
जो एक्चुअल मेरा ताल्लुक बना राहुल जी से वो बना मेरा पार्लियामेंट का इलेक्शन में जब मैं आया 14 में, और मेरी इनसे मुलाकात भी नहीं हुई।
14 में, ओके,
मेरा टिकट हो गया, मेरी मुलाकात भी नहीं हुई, मेरा टिकट हो गया।
अच्छा, हाँ,
प्रियंका जी का टेलीफोन आया मेरे पास कि इमरान तुम्हारा टिकट हो गया। मैंने कहा मैडम आपकी मेहरबानी, लेकिन मुझे आप आपसे मिलना, मैं आज तक आपसे मिला नहीं। तो वो हंसने लग गई, कहा नहीं नहीं आ जाना जब तुम आओ। तो मैं इलेक्शन में बिजी हो गया। फिर इलेक्शन के बाद फिर प्रियंका जी का फ़ोन आया कि तुमने बहुत अच्छा परफॉर्म किया है, उम्मीद है जीत जाओगे। मैंने कहा जी, कहने लगे मुझे मेरे पास रिपोर्ट है, जीत जाओगे।
4 लाख जब वोट मिले थे,
तो जब आपका नेता आपको टेलीफोन करके शाबाशी देता है तो बड़ा अच्छा लगता है।
शाबाशी तो दी, लेकिन डांटा नहीं था उन्होंने उस बयान के लिए, कुछ कहा नहीं था वो जिस बयान पर?
किस बयान के लिए? वो तो पुराना बयान था, वो तो पता था उनको, पुराना बयान था, वो पुराना बयान था।
अच्छा, ओके,
तो फिर राहुल जी, जब मैं अंदर चला गया जेल, तो बड़ा लोगों ने जोर लगाया कि राहुल जी ना आए। तो हाँ, फिर राहुल जी रैली में आए थे, राहुल जी आए थे और डट करके बोल करके गए थे।
हाँ, रैली में, हाँ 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 हाँ
तो ये राहुल जी की बहादुरी थी। फिर मैं धीरे धीरे फिर मैं धीरे धीरे मेरा उनसे चूँकि ताल्लुक़ बहुत गहरा होता चला गया, फिर मैं अपने आप को मतलब बड़ा खुशकिस्मत मानता हूँ कि मैं उनके बहुत क्लोज रहा।
हाँ, पीछे नहीं हटे थे वो। अब आपने अपने चाचा का जिक्र किया, रशीद मसूद का, 9 बार सांसद रहे वो, 5 बार लोकसभा, 4 बार राज्यसभा, केंद्रीय मंत्री रहे, यूपी में मंत्री रहे, कितने बड़े नेता रहे वो।
जी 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 जी।
आप क्यों नहीं उनकी तरह चुनाव जीत पा रहे हैं? उतने बार चुनाव जीत गए वो।
देखिए, जब चाचा ने पॉलिटिक्स की वो और दौर और था, अब ये दौर और है। उस दौर के अंदर ये नफ़रतें नहीं थी। 91 में पूरा नफ़रत का तूफ़ान चल रहा था, लेकिन उसके बावजूद भी ये हालात नहीं पैदा हुए थे जिस तरह के इस बार पैदा हुए।
हम्म,
तब हमारे यहाँ दो नेता होते थे, आज हमारे ज़िले के अंदर 25 नेता हैं, तो कंपटीशन जो है वो बहुत टफ हो गया।
तो वोट कट जाता है। हम्म। हम्म।
उस वक्त कंपटीशन नहीं था।
और यूपी?
और चाचा का, चाचा को चूँकि ब्रेक एकदम बहुत बड़ा मिला था, भाई 27 साल की उम्र में एमपी हो गए थे चाचा, तो चाचा को तो ब्रेक एकदम मिला।
हाँ। हाँ।
फिर चौधरी चरण सिंह जी का उनको बहुत बड़ा वो मिला। हमने तो संघर्ष ही संघर्ष देखा है, हमने तो देखा ही नहीं कुछ भी, हम तो संघर्ष ही संघर्ष में निकल गए।
<laughs> प्रियंका जी यूपी में क्यों फेल हो गई असेंबली इलेक्शन में? लड़की हूं, लड़ सकती हूं बोलकर आई थी, और देखिए क्या हाल हुआ यूपी में कांग्रेस पार्टी का। आपकी नेता है ना, इसलिए पूछ रहा हूं, और आप यूपी से ताल्लुक रखते हैं।
देखिए मैंने, पर मैं नहीं बोलना चाहता उस कुछ चीज़ों को, लेकिन मैंने एक प्रयास जो शुरू किया है कांग्रेस के साथ, क्या है कि कांग्रेस सबकी पार्टी है और किसी की भी नहीं बन पा रही है।
हाँ।
सबकी पार्टी है क्योंकि साफ है, सच्ची है, इसलिए कोई इसको नहीं समझ पा रहा है।
माया मिली नराम हो रहा है।
तो मैंने अभी ये शुरुआत की है, मैंने अभी लोगों में बैठ कर के एक काम शुरू किया है कि भाई सब लोग इंतज़ार ना करो, पहले कोई पहल तो कर लो। कोई सोचता है कि मैं पहले चला जाऊं, ये आ जाएगा तो मैं चला जाऊंगा, ये आ जाएगा तो मैं चला जाऊंगा, ये आ जाएगा तो मैं चला जाऊंगा। मैंने एक पहल की है कि यात्रा शुरू कर रहा हूँ, निकाली है कि भाई पहले हम चलते हैं, जब हम चलेंगे तो 18-20% वोट तो इकट्ठा होगा।
कौन सी यात्रा, क्या नाम रखा है?
हमने कोई ऐसे ही चल दी है कारवा लेकर के।
अच्छा, हाँ, तो कहां कहां जा रहे हैं?
अभी गए बहुत सारा, मैं उसके अंदर यूपी के अंदर बहुत जगहों पर गया हूँ।
हाँ।
मैंने कहा कि पहले चलो, बिना ये सोचे हुए, बिना ये सोचे हुए कि कांग्रेस जीत रही है कि कांग्रेस हार रही है। एक बड़ी दिक्कत क्या हो गई हमारे यहाँ, एक नैरेटिव क्रिएट हो गया मुस्लिम्स में, ख़ास तौर से बात कर रहा हूँ, कि मुसलमान को वोट डालना है bjp को हराने के लिए।
हाँ।
मैंने कहा भाई आप ये जो हराने की ठेकेदारी है कब तक लेते रहोगे, तुम्हारे बस का नहीं है हराना यार, बंद कर दो इस ठेकेदारी को।
हाँ। अकेला मुस्लिम नहीं हरा सकता।
आप, आप ये ठेकेदारी बंद कर दो कि आप हरा दोगे, आप जिसके साथ लगोगे वो भी हार जाएगा, इसलिए ये ठेकेदारी बंद कर दो।
हम्म। हम्म।
मैंने कहा कि साहब मुसलमान को वोट डालने से पहले बहुत बार सोचना पड़ेगा। और मैंने जो ख़ास तौर से हमारे जो रहबर हैं उनको इकट्ठा कर करके कोशिश कर रहा हूँ कि मुसलमान अगर ये सोच करके वोट डालेगा कि मुझे एक पार्टी को हराना है तो दूसरी तरफ रिएक्शन होगा।
हम्म। होगा, काउंटर पोलराइजेशन होगा।
आप हराने के लिए क्यों वोट डाल रहे हो? आप ये कहो ना कि मैं कांग्रेस को जिताने के लिए वोट डालूंगा। आपने सबको वोट डाल के देख लिया, कांग्रेस को वोट डाल दो। कांग्रेस को वोट डालोगे,
पर कांग्रेस की हालत तो यूपी में बहुत खराब है इमरान भाई, इतनी खराब है कि rahul gandhi अमेठी से हार गए।
यही तो मैं कह रहा हूं साहब, ये अरे साहब यही यही तो मैं कह रहा हूं साहब, एक बार कांग्रेस को वोट डालो ना, आपके वोट से कुछ हो तो नहीं रहा ना, आपके वोट से हार नहीं रहे, तो एक बार कांग्रेस को वोट डालो, जो कांग्रेस के पास छिटका हुआ वोट है वो आपका वोट पड़ते ही वापस आ जाएगा।
तो इस बार मुस्लिम डालेगा कांग्रेस को वोट
तो मेरा प्रयास, देखिए मैं, मुझे नहीं पता डालेगा नहीं डालेगा, लेकिन मेरा प्रयास है कि अब मुसलमान को ये सोच करके वोट बिल्कुल नहीं डालना चाहिए कि हमें भाजपा को हराना है।
कि bjp को हराना है।
हमें भाजपा को क्यों हराना है?
हम क्यों हराना चाहते हैं भाजपा को? हमारा हमारा किस बात के लिए आप आपको पॉजिटिव सोचना पड़ेगा।
पॉजिटिव वोट डालना पड़ेगा,
आप ये नेगेटिव थॉट्स जो आपके पास, हाँ बिल्कुल, नहीं नहीं कांग्रेस को जिताने वाला नहीं, हमें ये थॉट्स निकालने पड़ेंगे अपने दिमाग में से, ये विचार निकालने पड़ेंगे कि हमें नेगेटिव, हमें नकारात्मकता जो अपने दिमाग में भर ली कि हमें केवल उसको जलील करने के लिए हमें खड़ा होना है।
कांग्रेस को जिताने वाला वोट डालना पड़ेगा। और कांग्रेस जीते फिर
नहीं नहीं, हमें राहुल के rahul gandhi जिंदाबाद करना है, तो मोदी मुर्दाबाद करने की जरूरत कहाँ गई?
पर राहुल तो अपना अपना चुनाव खुद हार गए अमेठी से।
जी आप हारना और जीतना, देखिए हारना हारना और जीतना एक अलग विषय हो गया, हारना और जीतना एक अलग विषय हो गया, हारना और जीतने से विषय से नहीं।
राहुल को वोट यूपी में मुसलमान क्या सोच कर देगा?
ये मुसलमान देखिए सुनिए, यही तो यही तो नैरेटिव यही तो नैरेटिव क्रिएट कर दिया ना आपने।
अरे हार जीत से ही तो चुनाव तय होता है, चुनाव जो जीतेगा उसी की सरकार बनेगी।
अरे भाई भाजपा को ये हरा रहा है, इसको दे दो, क्यों दे दो? हम नहीं देंगे, हम अपने आप को मजबूत करेंगे, पार्टी को मजबूत करेंगे, हम कांग्रेस को मजबूत करेंगे।
अखिलेश जी कहते हैं हम ही हरा सकते हैं, इसीलिए मुस्लिम हमें वोट देगा।
हाँ हरा लिया क्या? हरा लिया क्या किसी ने? नहीं हरा पाए रहे ना, चार इलेक्शन अखिलेश जी भी हार चुके, कोई ऐसी बात नहीं है हम ही हार रहे हैं, ऐसा नहीं है।
हाँ, वो तो इस बार कह रहे हैं पीडीए, पिछड़ा, दलित, अल्पसंख्यक सब साथ आ जाओ, हम ही हराएंगे, कह रहे हैं वो तो।
अब हम्म, हम अगड़ा भी जोड़ रहे हैं उसमें, हम अगड़ा भी जोड़ रहे हैं उसमें, नहीं हम तो कह रहे हैं ना अगड़ा भी जोड़ रहे हैं हम उसमें।
हाँ, क्या आपने भी कोई बनाया इस तरह का फॉर्मूला उस अखिलेश जी की तरफ?
हाँ हम तो अपनी तरफ अगड़ा भी जोड़ रहे हैं, हम कह रहे हैं कि हम सब, कांग्रेस सबकी पार्टी है, लेकिन भाई एक बार कांग्रेस में चलो सब।
<laughs> अच्छा, ओके।
हम मैंने अपनों को कहा, इसी तरह मैं चाहूंगा दूसरे भी कहें,
तो राहुल जी को अमेठी लड़ना चाहिए दोबारा?
ये तो फैसला राहुल जी का है।
आपका मन क्या कहता है?
नहीं नहीं ये फैसला राहुल जी का है। हमारे मेरा मन तो कहेगा राहुल जी सहारनपुर से लड़ें, मैंने पिछली बार भी कोशिश की थी, लड़े नहीं, मैं तो मैं क्या करूं? हाँ लड़, हाँ लड़े, मैं लड़ाऊंगा,
सहारनपुर से rahul gandhi क्यों? और जिता देंगे?
हाँ इंशाल्लाह इंशाल्लाह इंशाल्लाह।
कैसे कैसे जिताएंगे?
कैसे जैसे rahul gandhi हैं वो, आप rahul gandhi हैं वो।
अमेठी से तो हार गए, गढ़ से हार गए, गांधी परिवार का गढ़ था वो।
अब ये तो देखिए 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 ये कुछ नहीं होता है। इंदिरा जी भी हार गई थी, ये क्या बात हुई?
हाँ।
हार गए, हारना कोई बड़ी बात है, अटल बिहारी वाजपेयी नहीं हारे।
प्रियंका गांधी को कहां से लड़ाना चाहेंगे? क्योंकि देखिए सब कह रहे हैं यूपी में लड़ना चाहिए प्रियंका को इस बार।
प्रियंका जी, प्रियंका जी बड़ी नेता हैं, वो जहां से लड़ना चाहें वहां से लड़े,
आपका क्या आइडिया है? कोई सुझाव होगा ना कि प्रियंका जी आपको यहां से लड़ना चाहिए?
नहीं जहां से वो लड़ना चाहें वहीं से जीतेंगी वो, मैं जितना पता है।
लोग कह रहे हैं वाराणसी से लड़ा दो मोदी जी के खिलाफ,
हैं? नहीं फिर वही आगे खिलाफ क्यों लड़ा दे मोदी जी के खिलाफ? भाई मोदी जी अपना काम करें, हम अपना काम करेंगे, हम क्यों लड़ा दें किसी के खिलाफ?
तो कौन सी सीट से आप लड़ाना चाहेंगे?
कहीं से जहां से लड़ना चाहें वो, जहां से उनकी मर्जी हो वहां से लड़ें, जहां से वो लड़ना चाहें।
रायबरेली?
देखिए ये उनकी, ये उनकी इच्छा का ऊपर डिपेंड करेगा। हम तो जहां से वो लड़ेंगे हम वहां, वहां खड़े होकर के लड़ाएंगे।
आपका मन क्या कहता है? जैसे आपने सहारनपुर से कहा ना राहुल जी आ जाए मैं लड़ा दूंगा, उसी तरह कहीं और कोई और?
नहीं नहीं मैंने अप, मैंने ये नहीं कहा, मैंने अपनी इच्छा बताई। मैं तो मैं वही प्रियंका जी के लिए मेरी इच्छा है भाई, मैं तो कौन नहीं चाहेगा कि उसका नेता उसके पास रहे?
<laughs> वही मैं अच्छा ही कह रहा हूं।
आप बताइए कौन नहीं चाहेगा उसका नेता उसके पास रहे?
योगी जी कैसा काम कर रहे हैं इमरान मसूद?
योगी जी मुख्यमंत्री हैं उत्तर प्रदेश के।
हाँ, कैसा काम कर रहे हैं?
अब ये तो आकलन आप करिए, हम क्या करें, हम तो बता रहे हैं पब्लिक के अंदर जो आकलन कर रहे हैं।
क्या कह रहे हैं आप? क्या आरोप लगा रहे हैं आप सरकार पे, योगी जी पे?
नहीं हम क्या आरोप, क्या आरोप कहाँ लगा रहे हैं? हमने तो कोई आरोप क्या क्योंकि जरूरी है आरोप लगा करके चुनाव जीते?
बिना आरोप लगाए चुनाव कैसे जीतेंगे? चुनाव प्रचार कैसे करेंगे?
हम अपनी बात करेंगे, हम क्यों दूसरों पर आरोप लगा के बात करें, हम तो अपनी बात करेंगे।
हम क्या करेंगे हम ये बता सकते हैं, हम दूसरा क्या कर रहे हैं हम तो आपको सबको दिखाई दे रहा है जो कर रहे हैं, जो जिसको करना देखना है सोचना है सोचे, हम अपना काम करेंगे, हम तो सिर्फ अपनी बात करेंगे।
बाबा की तो बड़ी तारीफ होती है, ऐसा मॉडल उन्होंने बना दिया है, बहुत तारीफ है उनकी।
हम्म हाँ
और तो चुनाव भी जीत के आ गए, दोबारा दूसरी बार आ गए।
अब देखिए चलिए भी तो हम हमारा काम अपनी कोशिश करना है, हम अपनी कोशिश करेंगे।
बहन जी के बारे में क्या सोचते हैं आप? लोग कह रहे हैं कि बहन जी चुनाव लड़ने के लिए निकल ही नहीं रही है।
बहन जी बहुत बड़ी नेता है, बहन जी बहुत बड़ी नेता है।
नहीं नहीं, नेता होंगी लेकिन निकल ही नहीं रही है चुनाव लड़ने के लिए, पिछली बार भी नहीं निकली, bjp को फायदा पहुंचा देती हैं
बहन मैं जो कह मैं जो मैं जो कह रहा हूँ, बहन जी बहुत बड़ी नेता हैं और बहन जी को उस मूवमेंट की, जो मूवमेंट उन्होंने जिस पर उन्होंने अपना पूरा जीवन लगा दिया, उस मूवमेंट की हिफाजत करनी चाहिए। अनफॉर्चुनेटली वो मूवमेंट टूट रहा है, लोग टूट रहे हैं, लोग प्रताड़ित हैं। बहन जी को चाहिए कि उस मूवमेंट की हिफाजत करें, लड़ें लड़ें।
और लड़े। आपको कहीं ये डर तो नहीं है कि bjp के साथ जा सकती हैं बहन जी?
देखिए जो बहन जी का आधार है या जिस मिशन मूवमेंट की बात बहन जी और मान्यवर काशीराम ने की, वो पूरी अगेंस्ट है bjp की आइडियोलॉजी की।
हम्म,
तो bjp की आइडियोलॉजी और उनकी आइडियोलॉजी मैच नहीं करती।
पहले साथ तो रह चुके हैं पहले भी।
अब वो टेम्परेरी कुछ भी उनका रहा हो, लेकिन उसी का नुकसान तो उठाया ना।
लगता है आपको इस बार फिर से चली जाएंगी बहन जी?
नहीं, मुझे इस बारे में जानकारी इसलिए नहीं है क्योंकि मैंने उनसे कई मरतबा जब बात करने की भी कोशिश की तो वो दूरी तो बनाती हैं दोनों से, लेकिन अब पता नहीं क्या करेंगे।
फिर इधर से कह रहे हैं कि इंडिया गठबंधन में उनको ले लिया जाए, क्या संभव है?
ये तो फैसला देखिए बड़े नेताओं का, इसमें मेरा कोई वो नहीं है।
एक थ्योरी यह है कि कांग्रेस और बीएसपी को गठबंधन कर लेना चाहिए क्योंकि समाजवादी पार्टी दादागिरी कर रही है उत्तर प्रदेश में गठबंधन के लिहाज से।
देखिए दादागिरी और ये तो खैर बड़े हल्के लफ्ज़ हो जाएंगे, मुझे नहीं लगता। समाजवादी पार्टी का जो आधार है, जो वोट समाजवादी पार्टी का है, वो वो वोट जो है उसी वोट के ऊपर हम भी अब, अब कोशिश कर रहे हैं कि वही वोट हमारा भी हो।
हम्म,
अब अगर वो वोट इधर ट्रांसफ़र हो गया तो फिर दादागिरी नहीं।
हाँ, दिक्कत तो होगी, उनको प्रॉब्लम तो होगी।
हाँ तो ये तो हाँ नेचुरल चीज़ है।
तो क्या ऐसा हो सकता है कि त्रिकोणीय मुकाबला हो जाए, जैसे मैंने कहा कांग्रेस बीएसपी, उधर समाजवादी पार्टी?
bjp तो यही चाहती, bjp तो यही चाहती है ना, bjp तो यही चाहती है।
हाँ,
अब इनकी समझ में आना चाहिए बस। bjp जो चाह रही है, अगर आप वही काम करोगे तो जनता आपका क्या करेगी, ये आप भी सोच के रखना। rahul gandhi जी ने इतना बड़ा दिल कर करके कह दिया कि मैं सब कुछ करने के लिए तैयार हूँ, ऐसे ही ऐसे ही थोड़ी ना कह दिया।
हम्म,
राहुल जी को समझ में आ रहा है क्या हो रहा है?
पर आपके तो रिश्ते इतने खराब हो गए समाजवादी पार्टी से, चिरकुट, चालू पार्टी, अखिलेश वखिलेश, पता नहीं क्या क्या हो गया अभी।
नहीं नहीं, गंदे गंदे ये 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 गलत बातें हैं। देखिए अखिलेश यादव बड़े नेता हैं, बड़ी बड़ी पार्टी चला रहे हैं, ऐसा थोड़ी ना है। बड़े नेता हैं, बड़ी पार्टी चला रहे हैं।
तो सीटों का बंटवारा दिल खोल के हो जाएगा?
ये पार्टी का नेतृत्व तय करेगा किस तरह सीट का बंटवारा करना चाहिए।
आपको उम्मीद है समझौता हो जाएगा?
हाँ मुझे उम्मीद है, मुझे उम्मीद है। देखिए मुझे उम्मीद क्या, उम्मीद नहीं यकीन है।
हो जाएगा।
हाँ, हाँ यकीन है, क्योंकि आप इस बात को झुटला नहीं सकते कि जनता के बीच में भी जाना है।